आप सभी का स्वागत थे आईए नज़र डालते हैं आज के मुखे समाचारों पर थाने क्राइम ब्रांच ने अज 19 करोड का ड्रक्स बारामत किया जिसमें दो लोगों को गिरफतार किया थाने कमिशनर पुलीज परंबीर सिंग ने बताया कि ये दो लोग ड्रक्स बेचने के चक्कर में यहां आये थे यह ड्रक्स सेंटार फार्मा प्राइबेट लिमिटेड से लाया हुआ था जो की अंबरनात में इस्तित है मिली जानकारी के अनुशार जो सेंटार फार्मा के जांच की गई तो वहां 754 किलो का अलफा जोलम नामक ड्रक्स मिला वह सुमारो नामक ड्रक्स 100 किलो बरामद हुआ पुलिस ने भी बताया कि इस कमपनी के पास 27 प्रकार की दवा बनाने का लाइसेंस था लेकिन इस ड्रक्स के हेरा फेरी में दो लोग कमपनी के एंपलॉई भी गिरफतार किये गए हैं बताया जाता है कि इस कमपनी का तीन जगहों पे ब्रांच था इस गिरों के बारे में पुलिस कमिशनर परमभीर सिंग ने बताए चे जनवरी को इंफोमेशन पर कारवाई करी हमारे सब इंस्पेक्टर वाल जले को इंफोमेशन आई थी एसीपी शेड के उनके दोरा टीम लीड की गई और आनन्द बिगेट टावर के नजदीक जाके उन्होंने दो लोगों को इंटरसेप्ट किया उनकी तलाशी ली और तलाशी के दौरान उनके दौरान उनके पास से लगए शे किलो कांट्रावेंड मिला जिसको वह बेचने के लिए आए थे उनको हमने अरेस किया अपने थावे में लिया उनके नाम ते लावकुष गुपता और अमित बोड़ बोले उनको अरेस करने के बाद कॉंट्रेवेंड मिलने के बाद और जाच होने के बाद एक गुना लाखिल किया गया ठाने नरगर पुलिस टेशन में सेक्शन 8C, सेक्शन 22, सेक्शन 29, NDPS 8 के तहर्ट और इन दौनों को हमने अरेस्ट कर लिया के इसमें इन से पूश्टाज के बाद सामने आया कि कंपनी के दो एंप्लॉईज इनके साथ इन्वोल्ड थे जिनका नाम में बासर राज बंडारी और अनिल राजबर हमारे टीम्स यहां से सिंटार फार्मासेटिकल प्राइवेट लिमिटेड अंबर नाक में जो फैक्टरी है वहां पहुंची कंपनी को जाके हमने फडे की टीम्स को भी बलाया सर्च ली गई और सर्च के दोरान लगपख साथ सौ किलो कॉंट्राबैंड वहां पे केविटीज में चुपा के रखा गया था वो हमको मिला वहां पे उसमें से 47 किलो लगपख 47 किलो ऐल्प्रोजोलेम था जो के एक नाको साइकोट्रोपिक सबस्टेंस भी लगबग 100 किलो जिनका वजनता हो प्राप्त हुए इसके इलावा 600 किलो और केमिकल भी केमिटीज में छुपा के रखा गया था उसको भी हमने तापे में ले लिया है उसको एक्जामिंग किया जा रहा है कि वह कॉंट्रवेंट क्या है टोट जो हमें वह स्टॉक रॉम मट्रियल का लंगब 105 तन का स्टॉक था अंडर प्रोडक्शन लंगबग 4 तन और फिनिश प्रोड़क्शन लंगबग 6 तन जो हमां स्टोर किया गया था इस स्टॉक को भी वेरिफाई किया जा रहा है अब ये की मदद से और हमारी क्राइम ब्रा गया है यह एग्जेट्टी किस तरह से इसका मिस्यूज हो सकता था त्रग जो नश्यले पदापके रुप में यूज होता है किस तरह लोग उत्रप करते था यह जो साइको ट्रॉपिक सब्स्टांस है जो कर नडी पीएस एक में लिस्टिड है यह खुद एक द्रग है अप स्ट्रिक्ट कंट्रोल है इसके बारे में और साइको ट्रोपी सबस्टांस अगर को कमर्शन कौंटिटी में प्राप होता है तो उसकी मिनिमम पर परिश्मेंट दस साल है जो के बीस साल तक क्या लगता है क्या लगता है क्या लगता है यह सेंटोर फार्मसोटिकल प्राइवेट लुइंटेड एक बड़ी कंपनी है यह फैक्टरी भी करीब पच्छे सोच से फैक्टरी यहां पर चल रही थी करीब 200 लोग यहां पर काम करते हैं तो वेरिफाई किया जा रहा है कि इसम पर ने डाइवर्ट किया, विदेश बेजा, कहां बेजा गया, वो सारी हमारे वेरिफिक्रिशन चल रहा है, एप्रोप्रियेट स्टेज पे आपके साथ शेर किया दोगा। इसके लावा वेरिफिकेशन के दौरान अगर और कुछ अपने को जानकरी मिलती है, सामने आता है, तो वो भी आप ते शेर करेंगे, इससे पहले कितना माल डाइवर्ट किया गया था, कहां ले जाए गया था, विदेश बेजा गया था, या किस प्रकार से उसका यूज किया किया था, वो अवश्य हमारे इन्वेस्टिकेशन में सामने आएगा और आप से शेर किया था, हम वेरिफाइब करेंगे, इसका रैमिफिकेशन कुछ है क्या, विकॉस कुछ समय पहले डियराई ने भी एक केस किया गया, जहां पर एल प्रो जोलाम को कॉल सेंटर के मारफत, विदेशी नागरिकों को भेजा जा रहा था, बेचा जा रहा था, तो उससे भी कुछ कनेक्शन है क्या, वो भी हम अवश्य वेरिफाइब करने की कोशिश करेंगे, इसके अलावा 600 और अपने तावे में लिया है, उसको वेरिफाइब किया जा रहा है, कि कौन सा कॉंटरा पैंड है क्या, उसकी कीवत उसके बाद आखी जाएगी, साती पुलिस कमिशनर ने बताया कि इस केश में और बड़े खुलाशे होंगे, जो जल्द ही मेडिया को सेर किया जाएगा, वहीं पूर्वनगर सेवक रहे, लाल जी यादो का जन्मदिन, सिवशेना के उप साखा प्रमूक, सिवा जी लाड और उनके कारकरताओं ने बड़े ही सम्मान के साथ मनाया, वहीं कचड़े को लेके लगे आरोप बीजेपी के रायला देवी अध्यक्ष सायलेस कदम ने बताया कि आप रायला देवी अध्यक्ष हैं कि पजबे हैं इस समय बीजेपी के, और के जो इसमें कमिशनर है संजीव जैसवाल जी वह भी सफाई को लेके तरह तरह की योजनाय चलाए है यहारते लेकिन प्रभाग कमांग 15 में जहां देपो नाले की सफाई या बातरूम की सफाई नहीं है तो इस पर आपका क्या विचार है देखिए जो हमारे पदान मंत्री है मानिया नहिंदर मोधी जी इन्होंने स्वच्चता अभियान देश बर में चला आया है उसी चीज को हम लोग शरानिया मान के मैं यहां राहला देवी विबाग का देख्ष शेलिश कदम के नाते और हमारे सहयों की मानियर नगर से राज कुमार यादो जो अभी सभबती है उनके द्वारा महानगर पालिकाँ को बार बार पत्रह भवर किया गया है फोन पर контum लोग बार बार शिकायत करते रहतें पर माहा पालिका के आदिकारी और कर्म जारी इतने आलसी हो गए कि ना ये लोग प्रतिनेदी को मानते ना किसी पदादिकारी को मानते बार-बार शिकायद करके भी इन्होंने अभी तक कोई काम नहीं किया है इसका भुक्तान यहां जो उमिदवार खड़े होंगे उनको करना पड़ेगा इसका असर लोग चुनाओं में हमारे उपर दिखाएंगे अचा आपने जो पत्रविवार किया है यहां पर आयला जेवी में अब आज करते हैं आज करके आज तक हमारे परीसर में आसवचता ही आसवचता दिकरेंगे आपको ऐसा लगता है कि संजीव जैस्वाल इतने जो प्रेवित नुमा काम कर रहे हैं इतने कारवाई करवाई अब आज लॉजो पे और इस पर इस पर लेकिन उनके अधिकारी काम नहीं कर रहे हैं निसे उजैस्वाल जी का काम यकिनां सहाल है पर उनके कुछ अधिकारी होते रहा जैसे दस आमूं में एक खराब होता है ऐसे समझो खराब आम हमारे प्रबा कर्मंग पंद्रा कोई मिल है तो खराब हम काम नहीं कर रहा है